हेलो एवरीवन, ये वाला सेशन हमारा code coverage के रिलेटेड होने वाला है। सो इन Golang के unit test case में code coverage कैसे करते हैं वो देखने वाले हैं, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट करते हैं कि पहला क्वेश्चन है कि code coverage होता क्या है, ठीक है। Let's try to understand the thing first, ठीक है। तो जनरली कोई भी प्रोग्रामर या फिर कोई भी डेवलपर क्या करता है कि फंक्शन पैकेजेस लिखता है, राइट, ओके। तो इन प्रीवियस सेशन में हमने क्या किया था कि हमने ऐड सब मल्टीप्लिकेशन ऐसे फंक्शन यहाँ पे लिखे थे, ठीक है। तो जनरली unit test case या फिर कोई भी ऑटोमेशन फ्रेमवर्क क्या करता है कि कोड रीच आउट हो रहा है या नहीं हो रहा है, okay, using there some kind of tooling mechanism which is a code coverage, okay. अब हम unit test में क्या कॉल करते हैं कि कोई भी फंक्शन कॉल करते हैं या पैकेजेस को कॉल करते हैं, राइट। सो हमने क्या कॉल किया था, हमने ऐड फंक्शन को कॉल किया था, ओके। तो ऐड में क्या हो रहा है कि ये जैसे ऐड कॉल होगा तो हम श्योर हो जाएंगे कि यार भाई ये कोड कंप्लीट टेस्ट हो चुका है, ओके, ठीक है। कंप्लीट ना बोलते हुए कि यहाँ से लेके यहाँ तक कोड रीचेबल है, ठीक है। अगर मैं कोई सबट्रैक्ट नाम का फंक्शन कॉल करता हूँ तो मुझे श्योरिटी मिल जाएगी कि भाई यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा का पूरा कोड हमारा एग्जीक्यूट हो रहा है, ओके। उसी चीज़ को हम code coverage बोलते हैं, ठीक है। तो मैं आ, तो Golang में code coverage कैसे करते हैं, Golang के unit test case में code coverage कैसे करते हैं वो देख लीजिए, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा इस कोड को, सबट्रैक्ट का जो कोड है इसको मॉडिफाई कर देता हूँ, ओके। तो यहाँ पे मैं सिर्फ एक सिंपल इफ कंडीशन यहाँ पे डाल रहा हूँ, तो just to show you the show you the option of code coverage, okay, ठीक है। यहाँ पे कुछ नहीं किया मैंने, एक जस्ट ट्रू नाम का इफ कंडीशन डाला है, ओके। वहाँ से सिर्फ रिटर्न किया है और एस पोर्शन जो कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होगा, ठीक है। यहाँ तक कोड कभी रीच नहीं होगा क्योंकि हमने क्या बोलते हैं हार्ड कोड ट्रू कंडीशन यहाँ पे डाल दी, ठीक है। ठीक है, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड करते हैं कि code coverage को हम देख कैसे सकते हैं, एग्जीक्यूट कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो लेट्स आपको यहाँ पे टर्मिनल में आना है, ओके। यहाँ पे आपको क्या करना है कि go test, ओके, मुझे क्या एग्जीक्यूट करना है, मुझे मैथ ऑपरेशन एग्जीक्यूट करना है, ओके। मैथ ऑपरेशन का जो पैकेज है तो यहाँ पे मैंने लोकेशन यहाँ पे दे दी, ओके। और आपको बस क्या करना है कि यहाँ पे आपको कवर एक पैरामीटर यहाँ पे देना है, ठीक है, और जस्ट एंटर कर देना है, ठीक है। अगर आप देखोगे कि यार ये जो जैसे आप कवर देते हो, ओके, तो ये आपको कवरेज बताता है, ओके। किसका कवरेज बता रहा है, ये मैथ ऑपरेशन जो पैकेज है उसका कवरेज बता रहा है, ठीक है। तो बोल रहा है कि 57.1% इसका कवरेज है, मतलब कि 57.1% कोड अभी तक कवर हुआ है और नियर अबाउट 43% कोड अभी तक कवर नहीं हुआ है, ओके। उसके ऊपर हम रीच आउट नहीं कर पा रहे हैं, ओके। तो हमने इसके लिए कभी unit test case लिखा ही नहीं, राइट। सो ये वाला पोर्शन का मतलब ये वाला कोड अनरीचेबल बोल सकता हूँ by using unit test case, okay, ठीक है। एंड यहाँ से एल्स वाला जो पार्ट है वो अभी तक कवर नहीं हुआ है आपके unit test case या फिर कोई भी ऑटोमेशन फ्रेमवर्क आप देखते हो, ओके, ठीक है। तो यहाँ पे इसने तो परसेंटेज दिखाया है, ओके। मुझे जानना है कि यार भाई आ, मुझे क्या बोलते हैं कितना परसेंट कोड अभी तक, मतलब कौन सा फंक्शन है जिसका अभी तक code coverage नहीं हुआ है, वो मुझे और डिटेल में जानना है। तो उस केस में आप क्या करो, ठीक है, तो हम क्या लिखते हैं go टेस्ट, ठीक है, और आप क्या करो एक mathoperation और यहाँ पे लिखो cover profile, cover profile, cover profile. मैं एक काम करता हूँ कि हम पहले क्या क्या ऑप्शन है वो जान लेते हैं, ठीक है। आप क्या लिखो go help टेस्ट फ्लैग लिखो, टेस्ट फ्लैग, ओके। इससे क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि testing के लिए कौन कौन से फ्लैग हम ऑप्शन में दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप क्या देखो कि यार कवर के लिए क्या क्या ऑप्शन है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे है coverprofile, ओके, जो क्या करता है कि आपका जो भी कवरेज है उसको एक आ, कोई तो भी आउट फाइल में वो डंप कर देता है। Write a coverage profile to the file after all the test have passed, ठीक है। फिर और क्या ऑप्शन है कवर के लिए है, ठीक है, सी पी यू, ओके, या एक ये वाला ऑप्शन है covermode, ओके। फिर दूसरा ऑप्शन है cover package, okay. Cover package में हम डिफरेंट डिफरेंट पैकेज का ऑप्शन दे सकते हैं। covermode में हम सेट काउंट और ऑटोमिक ये पैरामीटर दे सकते हैं, ओके। तो बाय डिफ़ॉल्ट सेट पैरामीटर के थ्रू एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। एंड काउंट मतलब कि कितने टाइम वो पर्टिकुलर फंक्शन कॉल हुआ है, ओके, इसका हम डेमो देखेंगे। और in count but correct in a multi threaded test significantly more expensive, इसका मुझे थोड़ा आइडिया नहीं, मैं एक्सप्लोर करके आपको बताऊंगा, ठीक है। तो let's start करते हैं कि इसको कैसे, या ये वाला पार्ट हमने तो कवर कर लिया, enable the coverage analysis, okay, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि हम coverprofile लिखते हैं किसी फाइल में, ठीक है। Let's write to write all those things in one file, okay. यहाँ पे ऑप्शन मुझे दिखा था coverprofile का। आप क्या करो, इसको कॉपी करो, एज इट इज कॉपी करो। कॉपी करने के बाद आप अपने टेस्ट केस में आओ, ठीक है। इसको हम इस वे से एग्जीक्यूट कर रहे थे, अब इसको ये वाला पैरामीटर दे दो, ठीक है।
और एंटर कर दो, ठीक है। एंटर करने के बाद ये एक फाइल जनरेट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे वो क्या बोलता है कि यार लाइन नंबर यहाँ पे डंप करता है, ओके। इसको रीड करना थोड़ा डिफिकल्ट है, तो हम क्या करते हैं कि instead of going by line हम इसको है ना कुछ टूल का यूज़ करके हम इसको एच टी एम एल मोड में देखेंगे, ठीक है। तो गो टूलिंग में ऑप्शन रहता है गो, ओके टूल आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास रहता है, ठीक है। यहाँ पे आपको कवर लिखना है, ओके, और यहाँ पे आपको एच टी एम एल मतलब मुझे एच टी एम एल मोड में मुझे देखना है, और यहाँ पे आपको कवर जो आउटपुट फाइल आपने जनरेट की वो वाली फाइल आप यहाँ पे दे दो, ओके, और एंटर कर दो, ठीक है। जैसे आप एंटर करोगे तो ये क्या करेगा कि आपको code Coverage बता देगा कितना पर कितना परसेंट कोड आपका कवर हुआ है और कितना परसेंट कोड अभी तक कवर नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि जो ग्रीन पोर्शन है वो वाला पोर्शन आपका कवर्ड है, ओके, ठीक है। सेम वे जो रेड पोर्शन है, ओके, वो वाला पार्ट अभी तक कवर नहीं हुआ है, ओके। एंड यहाँ पे परसेंटेज में वो आपको बता रहा है कि 57% कोड हमारा कवर हुआ है, ओके। तो जनरली होता क्या है कि unit test case में 60 टू 70 या फिर 70 टू 80 परसेंट अगर आपका कोड कवर है तो you are in a good condition, okay. अगर उससे कम होगा तो you need to write more unit test case और more automation code for your for your development purpose, okay. So ठीक है, अब हम थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं, ओके, और कौन कौन से ऑप्शन है coverprofile में, ठीक है। तो हमने क्या किया था कि coverprofile का यूज़ करके ये वाली फाइल जनरेट की थी, ओके। अगर आपने ध्यानपूर्वक देखा होगा वो गो हेल्प टेस्ट फ्लैग में हमें एक ऑप्शन मिला था कि यार covermode का ऑप्शन हमें मिला था, राइट। covermode कहाँ गया रे, covermode, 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 या this is a covermode, okay. तो ये वाला ऑप्शन हम एक्सप्लोर करते हैं। तो सेट बाय डिफॉल्ट रहता है, set is a mode for coverage analysis for the package, okay, and being tested the default is set unless race is enabled, in which case atomic uh, is required, okay. Generally whenever you use the multi-threading, okay, और कोरूटीन वगैरह आप यूज़ करते हो गो रूटीन, तो उस केस में शायद आपको एटॉमिक की ज़रूरत पड़ती है, ओके। तो हम क्या करते हैं कि ये वाला अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं count, okay, how many time does this statement run, okay. तो हम क्या करते हैं इसको पैरामीटर में यहाँ पे देते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, covermode देना है एंड यहाँ पे काउंट देना है, ठीक है, काउंट, ओके, एंटर कर दो, ठीक है। टेस्ट केस हमारे एग्जीक्यूट होंगे, ओके, एंड उसको व्यू करने के लिए क्या करना है हमें, go tool cover, okay, and H T M L mode में ओपन uh, करना है उस फाइल को, cover.out, ठीक है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो अभी थोड़ा सा चेंजेस आपको दिखना, ये प्रीवियस वाला था हमारा जहाँ पे सब कुछ ग्रीन था, ये नया वाला है हमारा, ओके। और यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो आप ये कलर आप, अ, ग्रेडिंग देख सकते हो, ओके। यहाँ पे कोई भी स्टार वगैरह कुछ भी नहीं था, यहाँ पे आपको स्टार दिखेगा, ओके, मतलब लो स्टार जिसका कलर थोड़ा ब्राउनिश है, तो बोल रहा है कि यार ये कोड कवर हुआ है बट उतने टाइम कवर नहीं हुआ, ओके। और जो ग्रीन है, हाईएस्ट ग्रीन, ओके, ये बोल रहा है कि यार ये सबसे ज़्यादा कोड कवर हुआ है अभी तक, ओके, इसको सबसे ज़्यादा कॉल किया है, या फिर मैं बोल सकता हूँ कि इसके लिए सबसे ज़्यादा टेस्ट केस लिखे गए हैं और इसके लिए कम टेस्ट केस लिखे गए हैं, और, और ये वाला पोर्शन अभी तक कवर ही नहीं हुआ, ओके। तो इस वजह से आप, अ, काउंट, एटॉमिक या फिर सेट ऑप्शन का यूज़ कर सकते हो covermode में, ठीक है। आ, ठीक है, और कोई ऑप्शन है क्या? हाँ, और एक ऑप्शन है, अगर आपको थोड़ा हेल्प आउट चाहिए होगा ये कवर का रिलेटेड, और कौन कौन से ऑप्शन है, आप क्या करो, गो टूल और कवर यहाँ पे लिखते हो तो यहाँ पे जस्ट माइनस एच नाम का फ्लैग यहाँ पे दे दो, ओके। जैसे यहाँ पे फंक्शन का एक, अ, क्या बोलते हैं स्ट्रिंग फॉर्मेट में आपको बता दूँगा कि कौन कौन सा फंक्शन अभी तक कवर हुआ है। तो जैसे हम यहाँ पे एच टी एम एल लिखते थे, यहाँ पे जस्ट फंक्शन डाल दो, ये सिंपल आपको कमांड लाइन में बता देगा कि यार, आ, कि कौन कौन सा कोड अभी तक कितना परसेंट कवर हुआ है, ओके। सो ये इतने सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, इवन दो मोड का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। और अगर आपको जो आउटपुट है वो रीडायरेक्ट करना होगा किसी फाइल में, जैसे ये वाला मुझे आउटपुट रीडायरेक्ट करना है डेमो डॉट टेक्स्ट फाइल में, ओके, तो डेमो डॉट टेक्स्ट नाम के फाइल में ये वाला आउटपुट रीडायरेक्ट हो जाएगा, ओके। अगर मुझे एच टी एम एल वाला आउटपुट रीडायरेक्ट करना होगा तो आप क्या करो, एच टी एम एल ये यहाँ पे demo dot H T M L के फॉर्मेट में लिखो, तो आपका एच टी एम एल के फॉर्मेट में आपको दिख जाएगा, ओके। इसको हम व्यू भी कर सकते हैं, ओके। यहाँ पे राइट क्लिक करो, कुछ ऑप्शन है क्या, ओपन विथ लाइव सर्वर, ठीक है, यहाँ से भी आप व्यू कर सकते हैं, ठीक है। So yeah that's all for the code coverage, okay. And in next session maybe we will look at the memory profile और सीपीयू प्रोफाइल क्या होता है, वो पार्ट हम कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। Thank you for this session.